नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel lawyer guruji में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आधार कार्ड से संबंधित अपराध व इन अपराधों के लिए सजा का प्रावधान क्या है। तो दोस्तों, आप लोगों ने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो के अपडेट्स लगातार आपको मिलते रहें। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यह जान लें कि आधार कार्ड क्या है। आधार कार्ड भारत सरकार द्वारा भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के जरिए भारतीय नागरिकों को उनकी पहचान प्रमाण पत्र के रूप में जारी किया जाता है। इस पहचान पत्र में बारह अंकों की विशिष्ट संख्या छपी होती है, जो कि भारत भर में कहीं भी आधार कार्ड धारक व्यक्ति की पहचान और उसके निवास स्थान का प्रमाण पत्र होगा। आधार कार्ड प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को सरकार द्वारा अधिकृत किए गए पोस्ट ऑफिस या कार्यालय में जाकर आधार कार्ड के लिए नामांकन के लिए आवेदन करना होगा और सभी विधिक औपचारिकताओं को पूर्ण करना होगा, जिसके बाद उनका आवेदन स्वीकार किया जाएगा। आवेदन स्वीकार होने के बाद उसको रसीद दी जाएगी, जिसमें आवेदन संख्या और अन्य ज़रूरी जानकारी छपी होगी, जिसके आधार पर आपको आधार कार्ड डाक या कार्यालय में जाकर प्राप्त करना होगा। आधार कार्ड में आपको मुख्यतः निम्न चीज़ें ही दिखाई देंगी, जैसे कि नाम, पिता का नाम, पति का नाम, जन्मतिथि, लिंग, बारह अंकों की विशिष्ट संख्या और बारकोड। आधार कार्ड का इस्तेमाल कहाँ कहाँ पर होता है यह जान लें। आधार कार्ड अब प्रत्येक सरकारी व गैर सरकारी सभी कार्यों के लिए अनिवार्य कर दिया गया है, क्योंकि यह आपकी पहचान का एक प्रमाण पत्र है जिससे आपकी पहचान प्रमाणित है। इसमें आपके दसों उंगलियों की छाप होती है, जिसे विज्ञान की भाषा में बायोमेट्रिक कहा जाता है। आधार कार्ड का इस्तेमाल निम्न कार्यों के लिए होता है, जैसे कि पासपोर्ट बनवाने के लिए, सिम कार्ड खरीदने के समय, जनधन खाता खुलवाने के लिए, प्रोविडेंट फंड की प्राप्ति के समय, संपत्ति के पंजीकरण के लिए, एलपीजी गैस की सब्सिडी पाने के लिए, रेलगाड़ी के टिकट में छूट पाने के लिए, बच्चों का स्कूल व कॉलेज में प्रवेश के समय, डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र के आवेदन के समय, डिजिटल लॉकर के आवेदन के समय, छात्रवृत्ति प्राप्ति के आवेदन के लिए, बैंक में खाता खुलवाने के समय, आयकर रिटर्न के समय, न्यायालय में वाद दायर करने या अन्य कानूनी कार्रवाई के लिए, अन्य आवश्यकता के अनुसार आधार पर आधार कार्ड की आवश्यकता पड़ती है।
अब जानेंगे हम आधार कार्ड से संबंधित अपराध व इन अपराधों के लिए सजा का प्रावधान क्या है। आधार अधिनियम 2016 के तहत आधार कार्ड से संबंधित अपराध व सजा का प्रावधान किया गया है, जिसमें हम एक एक करके कुछ धाराओं के बारे में जानेंगे। आधार अधिनियम 2016 की धारा 34, नामांकन के समय प्रतिरूपण, जाली या झूठा आदमी बनने के लिए सजा व जुर्माना। आधार अधिनियम की धारा 34 के तहत जो कोई भी व्यक्ति आधार कार्ड के नामांकन यानी बनवाने के लिए किसी अन्य व्यक्ति की पहचान बनाकर आता है, यानी किसी अन्य व्यक्ति के नाम पर आता है, अपनी पहचान छिपाता है, जिस व्यक्ति के नाम पर वह व्यक्ति आता है वह व्यक्ति चाहे मृत हो या जीवित हो, वास्तविक हो या काल्पनिक हो, उस व्यक्ति का प्रतिरूपण करता है, यानी अपने को ऐसा बनाता है कि वह वही है, यानी जाली आदमी बनकर किसी भी प्रकार की झूठी जनसांख्यिकीय और बायोमेट्रिक जानकारी प्रदान करता है। तो ऐसा करने वाले व्यक्ति को तीन साल तक कारावास की सजा और दस हजार रुपये जुर्माने के साथ दंडित किया जाएगा। इसको हम उदाहरण के माध्यम से समझें ताकि और अच्छे से समझ में आए। का जो कि वास्तविक व्यक्ति है और उसकी मृत्यु हो चुकी है। खा यदि का बनकर आधार कार्ड बनवाने के लिए जाता है और अपनी असली पहचान को छुपाकर नामांकन के समय यह विश्वास दिलाता है कि वह का ही है और नामांकन के लिए अपनी बायोमेट्रिक यानी अपनी दसों उंगलियों की छाप मशीन पर देता है, तो यहाँ का की पकड़े जाने पर आधार कार्ड अधिनियम की धारा चौंतीस के तहत दोषी होगा, जो कि खाने आधार कार्ड के लिए झूठी जानकारी दी है। आधार अधिनियम 2016 की धारा 35 जनसांख्यिकीय जानकारी या बायोमेट्रिक जानकारी को बदलकर आधार कार्ड संख्या के प्रतिरूपण के लिए दंड। आधार अधिनियम की धारा 35 के तहत जो कोई भी व्यक्ति किसी अन्य आधार नंबर धारक व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने या शरारत करने के इरादे से जानबूझकर आधार नंबर धारक व्यक्ति की पहचान में फेरबदल करता है या आधार नंबर धारक व्यक्ति की जनसांख्यिकी और बायोमेट्रिक जानकारी बदलने का प्रयास करता है या किसी अन्य व्यक्ति, मृतक व्यक्ति या जीवित, वास्तविक या काल्पनिक व्यक्ति का प्रतिरूपण करता है, यानी जाली आदमी बनकर ऐसा करने वाले व्यक्ति को तीन साल तक कारावास की सजा और जुर्माने दस हजार जुर्माने के साथ दंडित किया जाएगा।
आधार अधिनियम 2016 की धारा 36 प्रतिरूपण के लिए दंड। आधार अधिनियम की धारा 36 के तहत जो कोई भी व्यक्ति इस अधिनियम के प्रावधानों के तहत किसी निवासी के पहचान से जुड़ी जानकारी एकत्र करने के लिए अधिकृत नहीं किया गया, लेकिन वह अपने शब्दों व आचरण से ऐसा करने का दावा करता है, यानी किसी व्यक्ति से उसकी जानकारी यह कहकर प्राप्त करता है कि वह किसी विभाग से आया है या किसी लाभ की प्राप्ति के लिए जानकारी देना आवश्यक है, ऐसे झूठे दावे करता है, तो ऐसे करने वाले व्यक्ति को तीन साल तक की कारावास की सजा और दस हजार रुपये जुर्माने के साथ दंडित किया जाएगा। यदि जानकारी एकत्र करने वाली संस्था अधिकृत संस्था होने का झूठा दावा किया जाता है तो ऐसी संस्था के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी, जो कि तीन साल तक कारावास की सजा और एक लाख रुपए जुर्माने के साथ दंडित किया जाएगा। आधार अधिनियम 2016 की धारा सैंतीस, पहचान की जानकारी का खुलासा करने के लिए सजा। आधार अधिनियम की धारा सैंतीस के तहत इस अधिनियम या नियमों के तहत अधिकृत किए गए व्यक्ति द्वारा नामांकन और प्रमाणीकरण के दौरान एकत्रित की गई किसी भी जानकारी को जानबूझकर प्रसारित, कॉपी या उजागर करता है, जो कि इस अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार किए गए किसी समझौते या व्यवस्था का उल्लंघन होता है, तो ऐसा करने वाले व्यक्ति को तीन साल तक कारावास की सजा और दस हजार रुपये जुर्माने के साथ दंडित किया जाएगा। नामांकन और प्रमाणीकरण के लिए अधिकृत संस्था के द्वारा जानबूझकर किसी भी जानकारी को प्रसारित, कॉपी या उजागर किया जाता है, तो ऐसा करने वाले को तीन साल तक कारावास की सजा या एक लाख रुपए जुर्माने के साथ या दोनों से दंडित किया जाएगा। आधार अधिनियम 2016 की धारा 38, केंद्रीय पहचान डेटा रिपॉजिटरी यानी संग्रह कोष में अनाधिकृत प्रवेश के लिए सजा। आधार अधिनियम की धारा 38 के तहत जो कोई व्यक्ति प्राधिकरण द्वारा केंद्र पहचान डाटा रिपॉजिटरी में प्रवेश करने के लिए अधिकृत नहीं है, प्रवेश करने से मतलब यहाँ पर डेटा रिपॉजिटरी को ओपन करना, उसमें अधिकृत बदलाव करना या उसमें कुछ जोड़ना आदि उसके द्वारा जानबूझकर किया जाता है, जैसे कि केंद्र पहचान डेटा रिपॉजिटरी में अनधिकृत प्रवेश किया जाता है।
केंद्रीय पहचान डेटा रिपॉजिटरी में किसी भी डेटा को डाउनलोड करता है, निकालता है या स्टोरेज डिवाइस पर स्टोर करता है। केंद्र पहचान डेटा रिपॉजिटरी के कंप्यूटर या अन्य कंप्यूटर को वायरस से दूषित करता है। केंद्रीय पहचान डेटा रिपॉजिटरी के डाटा को नुकसान पहुंचाता है। केंद्रीय पहचान डेटा रिपॉजिटरी तक प्रवेश को बाधित करता है। केंद्रीय पहचान डेटा रिपॉजिटरी में अधिकृत व्यक्ति के प्रवेश को रोकता है। अधिनियम की धारा 28 उपधारा 5 का उल्लंघन कर किसी जानकारी को उजागर करता है या धारा 29 का उल्लंघन कर किसी जानकारी को साझा, उपयोग या प्रदर्शित करता है या किसी भी व्यक्ति की उपरोक्त कार्यों में मदद करता है। केंद्रीय पहचान डेटा रिपॉजिटरी के डाटा स्टोरेज या स्टोरेज मीडिया स्टोर से किसी भी जानकारी को नष्ट करता है, मिटा देता है या बदलाव करता है, या इसके मूल्य या उपयोगिता को कम कर देता है या किसी अन्य तरीके से प्रभावित करता है। जो कोई भी जानबूझकर क्षति पहुंचाने के इरादे से अधिकृत प्रवेश कर डाटा चोरी करता है, मिटा देता है या उसमें बदलाव करता है। जो कोई भी केंद्रीय पहचान डेटा रिपॉजिटरी के डाटा की चोरी, छिपाना या उसमें बदलाव करना या किसी व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने के लिए डाटा चोरी, छिपाना या उसमें बदलाव करना या जानबूझकर नुकसान पहुंचाने के इरादे से अधिकृत प्रवेश का उपयोग करते हुए कंप्यूटर सोर्स कोड में बदलाव या नष्ट करता है, तो उपरोक्त सभी अपराधों के लिए तीन साल से दस साल तक कारावास की सजा और कम से कम एक लाख रुपए तक जुर्माने के साथ दंडित किया जाएगा। अधिनियम की धारा 39 केंद्र पहचान डेटा रिपॉजिटरी के डेटा के साथ छेड़छाड़ करने पर सजा। अधिनियम की धारा 39 के तहत जो कोई भी प्राधिकरण द्वारा अधिकृत नहीं है, केंद्र पहचान डेटा रिपॉजिटरी के डाटा का इस्तेमाल या उसके साथ छेड़छाड़ करता है या आधार नंबर धारक से संबंधित जानकारी को बदलने के इरादे से किसी रिमूवल स्टोरेज का इस्तेमाल करता है या उसकी किसी भी जानकारी को खोजता है, तो ऐसा करने वाले व्यक्ति को 10 साल तक कारावास की सज़ा और दस हज़ार रुपये जुर्माने के साथ दंडित किया जाएगा। आधार अधिनियम 2016 की धारा 40 ऑफलाइन सत्यापन मांगने वाली संस्था द्वारा अनधिकृत उपयोग के लिए सजा। आधार अधिनियम की धारा 40 के तहत अधिनियम की धारा 8 की उपधारा 3 के उल्लंघन में किसी व्यक्ति की पहचान की जानकारी का उपयोग करता है तो ऐसा करने वाले व्यक्ति को तीन साल तक कारावास की सजा और दस हज़ार रुपये जुर्माने के साथ दंडित किया जाएगा और कंपनी के मामले में एक लाख रुपए तक जुर्माने से दंडित किया जाएगा।
आधार अधिनियम 2016 की धारा 8 उपधारा 3 आधार संख्या के प्रमाणीकरण के संबंध में प्रावधान करती है। धारा 8 की उपधारा 3 के तहत जहां किसी व्यक्ति द्वारा अपनी पहचान को प्रमाणित करने के लिए जानकारी दी जाती है, वह आधार कार्ड संख्या प्रमाणित करने के लिए अनुरोध करने वाली संस्था को इस अधिनियम में निर्धारित विनियम के तहत प्रमाणीकरण के संबंध में निम्न जानकारी को सूचित करना होगा, जैसे कि पहचान प्रमाणित करने के लिए शेयर की जा सकने वाली जानकारी की प्रकृति क्या है, इसको सूचित करना होगा। पहचान प्रमाणित करने के दौरान प्राप्त की जाने वाली जानकारी को अनुरोध करने वाली संस्था द्वारा इन जानकारी को किन उपयोग में लाया जाएगा, इसको सूचित करना। पहचान प्रमाणित करने के लिए अनुरोध करने वाली संस्था द्वारा पहचान की जानकारी प्रस्तुत करने के लिए विकल्प को सूचित करना होगा। तो दोस्तों, यह वीडियो रही आधार कार्ड से संबंधित अपराध और उन अपराधों के लिए सजा का प्रावधान क्या होगा। ऐसे ही वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।